एसालम Авुलिकूम उल्व दियर स्टुड़ेंट इस वीडियो में हम सखेंगे स्केर रोट निकालना ऐ प्राइम फेक्टराइजेशन और यह मैंने ने ने नमबर लिखियों में यह थ्री डिजित नमबर है यह फॉर डिजित नमबर है यह व्यूशन नमबर है तो ये वीडियो स्टार्ट करते हैं नमबर हमारे पास है पहला 625 यह हमारे पास नमबर है यहाँ पे आपने ऐसे कर लेना है दर असल यह आपने ऐसे लगा लेना है लाइन अब हम करेंगे इसका स्केर रोड निकालेंगे फर्स्ट फाल दो तीन बाते में यह आपने याद रखनी है पहले आप इसको काउंट करेंगे कितने डिजिट नमबर है त्री डिजिट नमबर हो इतने भी डिजिट नमबर हो त्री हो फॉर हो आपने यहां से शुरू होना है लेफ्ट ऐसे इस तरफ यहां से दो दो पेर बनाते जाए लाइन लगाने आपने एक ये पेर बन गया और एक ये रहा गया number just number 1 number 2 आपने ऐसा number डूड़ना है जिसका perfect square benाए तो इसके equal आ जाए यानि कि इस number के six के equal आ जाए या इसके छोटा हूँ, इससे बड़ा ना हो अब 1 को 1 से मल्टिप्लाइ करें प्रफेक्ट स्केर के लिए तो वो 1 ही रहेगा अब 2 से 2 को मल्टिप्लाइ करें तो वो मेरे पास आएगा 4 एंड उसके बाद अगर मैं 3 को 3 से करता हूँ तो मेरे पास जो नमबर आएगा वो होगा 9 3 का जो प्रफेक्ट स्केर है वो 9 हो गया जिसको हम नहीं लेंगे 1 और चोटा है यह कि 2 तक एग्जिस्ट कर रहा है हमने का क्या करना है यहाँ पर 2 लगाना है इसी 2 को यहाँ पर लिख देना है अब इन दोनों को जब हम मल्टिप्लाइ करेंगे इस 2 और 2 को तो हमारे पास यहाँ पर आजाएगा 4 अब उसके बाद आपने माइनस कर लिना है यहाँ से माइनस कर लिने यह 2 बच जाएगा आपके पास 2 आजाएगा यहाँ पर अब आपने क्या करना है इस 2 में 2 प्लस कर देना है इस number को double कर दिना है इस number को 2 पर plus कर दिना है आपने और यहाँ पर आपके पास आ जाएगा 4 ठीक है अब यह 4 greater बड़ा है और यह 2 छोटा है आप इस number को भी उतार ले नीचे 25 को 25 को नीचे उतार ले तो यह आपके बास यह आ जाएगा अब कोई ऐसा number डूढ़े अगर मैं यہाँ पर 1 करता हूँ तो यहाँ पर 1 लिखना बढ़ेगा 41 को 41 से multiply करूगा तो 41 ही आएगा अगर मैंने यहाँ पर 1 से किया तो यहाँ पर 1 लगाँगा 51 को 1 से multiply करूँगा 41 आएगा ठीक है अगर मैं 2 से करूँगा तो यहां पर 42 हो जाएगा 42 को मल्टिप्लाई करूँगा 2 से तो आपके पास आजाएगा 22004 24008 यह भी नहीं होगा आपने कोई ऐसा नमबर डूड़ना है जहां जब यहां पर जो यहां भी लिक्षेंगे और वह भी यहां भी लिक्षेंगे लिकिन मुझे लगता है 5 आ जाएगा उसकी रीजन मैं बताथा हूँ अगर मैं यहां पर 5 लिखता हूँ तो देखें 5 45 को मैं मल्टिप्लाई करता हूँ नग यहां बहुँ यह देखिए जब 45 को multiply किया जाएगा 45 से कुछ लग रहा है कि यह आ जाएगा उसकी reason मैं बताता हूँ आपको पहले डिजट हमें बता रहा है जब आप 45 को 5 को 5 से multiply करेंगे तो यह आ जाएगा 25, 2 आपका carry हो जाएगा 5 को 4 से multiply करेंगे 5 4s आ 20 और यह 2s के साथ मिल जाएगा 2s के साथ मिल जाएगा 225, 225 अब इसको जब minus करेंगे तो कुछ नहीं बज़ेगा यह आपका 0000 आ जाएगा तो आपके पास perfect इसका square root कितना मिला 25 यह देखो 6 25 का हमने square root को निकाला है by deviant method मेरे पास हमारे पास जो answer आया वो है 20 25 अब एक और four digit number लेगे उसको हम solve करते हैं वो number है मेरे पास let's suppose यह है मेरे पास number 1000 और यह है 24 इस number का मैं निकालना जिखाऊंगा आपको square root देखें उसी तरह से यहां पर आपने लगानी है line दो आपने जो line लगानी है इस तरह से लगा ले नहीं है यहां पर line दो और यह दो पर अब तो का perfect square four है अब यहां पर तीन का perfect square निकालेंगे थ्री थ्री जार नाइन वन आ जागा यहां पर आपका माइनस का इसमें थ्री प्लस कर दें इसमें तो यह आ जागा आपके पास six खोड़ा साइधर लिखना है आपने इसको six आ जाएगा आपके पास इसको प्लस कर दिया अब इस 24 को नीचे उतारना होगा आपको 24 उतारे नीचे तो यह 124 आ जाएगा ठीक है इसके बाद आपने कोई ऐसा नंबर डूनना है जिसको यह लगाएंगे वही 61 लगाँगा 61 जाएगा लेकिन टू पर यह इजी ली जा रहा है हम बता लग रहा है जब 62 का मुल्टिप्लाय करेंगे तो मेरे पास आजेगा टू टू जार पोर एन टू शिक जार ट्वैल यह आपके पास आजेगा यहाँ पर 00 तो वन थाऊजन 24 का जो आपके पास स्केर उठाया है वाइडिविजन मैंतलम करने तो वह आपके पास 32 वैरी सिंपल वे इस तरह से हम फाइड आउट करते हैं अब आपके लिए में लेकर अब हम करते हैं थर्ड कोसन वह हैं फाइव डिजिट कोसन है नंबर है कि फिफ्टीन थाउजन वन ट्वंटी नाइन लगाने फिर नाइन यह वाली दो दो के पिर नाइन यहां पर वन तो भाई यह वन पर ही जाएगा वन वन जार वन तो यह माइनस होगा यह खत्म हो जाएगा इस वन में वन प्लस कर देंगे हम यह आजाएगा आपके पास तुब आप इस तोंगो उतारेंगे just 51 को उतारेंगे और इसको कौन से नंबर से multiply करें इसको हम करेंगे टू से यहां पर भी लिखेंगे टू यहां भी आजाएगा 44 यहां भी आगे आपके पास 44 अब इसमें से माइनस कर देंगे यह मेरे पास बच जाएगा 7 1517 अब इस वाले डीजल को उतार लिंगे नीजे यह मैं उतार लिता हूं नीचे 1729 हो जाएगा यह 1729 अब आपको करना यह है कि ये 2 कि इस में ७स कर दिना एक और? कि ये 2 श्याभरे पास इलिज़ा़ी अब कौन से नंबर डूंडें कि ये इसके कोल आंसर आ जाए अब ये परफेक्ट स्केर बनते हैं तो ये देखिए यहां पर मैं लिख हूँ अगर अगर थ्री से मैं करूँ अगर नेट स्पोस्ट्री से करता हूँ ये देखिए 243 को मल्टिप्लाइ करेंगे थ्री से 3 3's are 9 3 4's are 12 1 कैरी है 3 2's are 6 और 1 आपका कैरी था वो 7 में पक्ते बाइगा ये 0 आगा अब आपके पास जो परफेक्ट स्केर आ गया 15, 1, 2, 9 का जो परफेक्ट स्केर आपके पास आ गया वो है आपके पास 1, 20, इस तरह से हम किसी भी नमबर का स्केर रोट निकाल सकते हैं, मैं डिवियन मेथड़ से, next में मैं करवंगा prime से, prime factorization से और इसके बाल हम fraction को decimal में, decimal को fraction में convert करना सिखेगा, so thank you for watching this video, like करते, subscribe करने, मैं एडिवियन चले,